हेलो प्रेंड मैं हूँ संध्या और आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ मेरे चाइनल सुप्रमाद की चार्में आज हम बनाएंगे केसर लस्सी गर्मियों में ठंडी ठंडी लस्सी पिना सबको अच्छा लगता है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं मैंने यहां 400 ग्राम दही ले लिया है 100 ग्राम सक्कर ले लिया है थोड़े से केसर के धागे ले लिये हैं और गार्निसिंग के लिए थोड़े से ड्राइहुड ले लिये हैं सबसे पहले हम केसर के धागों को पानी में भीगा के रख देते हैं तब तक ये अच्छे से भीग जाएंगे और अच्छा सा इसमें कलर आ जाएगा, अब हम लिलेंगे एक मिक्सिंग बॉल और इसमें डाल देंगे दही और अब एट कर देंगे हम सक्कर, और जो केसर गोल के रखा था उसे भी हम एट कर देंगे और इसे हम अच्छे से अब मिला लेंगे और अब हम इसमें थोड़ असा पानी एट कर देंगे और फिर से अच्छे से हम मिला लेंगे तो हमारी केसर लस्टी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है, अब चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में और अब हम इसे गर्लेसिंग कर देंगे तो लीजिए ठंडी ठंडी केसर लस्टी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है सर्व करने के लिए वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक, सेर और सास्क्राइब करना ना भूलिए थैंक्यू